Hello everyone, welcome to my channel medicine expert review में आपका स्वागत है। आज हम LIPIKIND 10 टैबलेट के बारे में स्टडी करने वाले हैं कि ये जो LIPIKIND 10 टैबलेट है उसमें जो कंपोजिशन आता है एटोरवास्टेटिन, जो कि आईपी के अकॉर्डिंग बनाई जाती है। ये जो प्रोडक्ट है वो मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। तो चलिए देखते हैं कि ये जो टैबलेट है वो कौन कौन से प्रॉब्लम है जिसको सॉल्व करती है। फर्स्ट, जो कि आपको स्ट्रोक होने की संभावना है, यानी कि हार्ट स्ट्रोक आ रहा है तो उसे इनहिबिट करती है। Then हार्ट अटैक की जो संभावना आती है उसे भी रोक सकती है। शरीर में खराब कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करेगी ये टैबलेट। Then खून की नसों में जो ब्लॉकेज हो गया है तो उस ब्लॉकेज को भी क्लियरेंस करती है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे ये एक ब्लॉकेज हो गया है, तो लिपिकाइंड लेने से क्या होगा कि ये जो ब्लॉकेज है वो धीरे धीरे रिजॉल्व होता रहेगा एंड कंप्लीट ब्लड फ्लो करवाता है। तो ये जो सारे प्रॉब्लम है उसे वो ट्रीट करती है। तो चलिए देखते हैं कि आज हम क्या क्या सीखने वाले हैं। सबसे पहले सीखेंगे basic of medicine, use of medicine, label study, working and mechanism, dose of medicine, price of medicine, side effects, warnings, pregnancy category and drug drug interactions. तो ये जो सारे चैप्टर्स है वो आज हम वन बाय वन स्टडी करेंगे। सबसे पहले बेसिक से जानें कि LIPIKIND 10 जो टैबलेट है वो कौन से क्लास से बिलोंग करती है। ये जो टैबलेट है जो कि हम उसे HMG CoA reduce inhibitors कहते हैं और उसे हम स्टेटिन भी कहते हैं। इसका जो ब्रांड नेम है वो है लिपिकाइंड। सॉल्ट जो उसका जो कंपोजिशन है वो है एटोरवास्टेटिन एंड इसकी जो स्ट्रेंथ है वो है 10 mg। यानी कि आप समझ ही गए होंगे यहाँ पे लिपिकाइंड जो 10 लिखा हुआ है, 10 के अकॉर्डिंग उसका 10 mg, यानी कि पर टेबलेट में उसका जो स्ट्रेंथ आती है, उसका जो कंटेंट आता है वो 10 mg में आता है। नाउ अब हम देखें कि ये जो टैबलेट है उसे मैन्युफैक्चर कौन करता है। इस टैबलेट को मैन्युफैक्चर मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल कंपनी करती है, जो कि एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है एंड हेल्थ केयर प्रोडक्ट को भी बनाती है। इसका जो हेड ऑफिस है वो दिल्ली में है। अब यूजेस के बारे में देखें कि LIPIKIND 10 जो टैबलेट है वो किस किस काम आती है, कौन कौन सी कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हाई कोलेस्ट्रॉल है, प्रिवेंशन ऑफ हार्ट अटैक है, हार्ट अटैक से प्रिवेंट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्ट्रोक से प्रिवेंट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हाई ब्लड कोलेस्ट्रॉल रहता है तो उसे भी ये मेडिसिन है वो ट्रीट करती है। एंड जो पेशेंट को हार्ट स्ट्रोक की संभावना रहती है, रिस्क रहता है, तो उसे भी ये जो मेडिसिन है वो ट्रीट करती है। तो ये जो सारे हैं वो उसके यूजेस हैं। वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपको इस टेबलेट की प्रॉपर जानकारी चाहिए, यानी कि ये जो डिजीजेस है, जो यूजेस हम देख रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपको कोई कंसल्टेशन लेना है तो आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं, जिससे कि आपको एक्सपर्ट गाइडेंस मिल सके। नाउ अब हम हमारे टॉपिक पे वापस से आते हैं कि लिपिकाइंड की अगर हम लेबल स्टडी को समझें तो सबसे पहले यहाँ पे है कि लिपिकाइंड एक प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हमने इतने सारे वीडियो लेक्चर्स में पढ़ा, RX का मतलब क्या होता है, प्रिस्क्रिप्शन। यहाँ पे उसका ब्रांड नेम है LIPIKIND 10, यहाँ पे उसका जेनरिक नेम है एटोरवास्टेटिन टैबलेट IP। यहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ है LIPIKIND 10, 6/15 की टैबलेट्स आती है एंड मैनकाइंड का यहाँ पे लोगो दिया हुआ है। और हम देखें कि उसके बैक साइड जो कॉम्पोजिशन है बॉक्स में, बॉक्स पैकेजिंग के बैक साइड में हम देखें तो ये जो मेडिसिन है वो एक शेड्यूल एच की ड्रग है। शेड्यूल एच की ड्रग यानी कि विदाउट प्रिस्क्रिप्शन आपको मार्केट में नहीं मिलेगी। तो ये जो मेडिसिन है वो एक फिल्म कोटेड टैबलेट है। अब हम देखें कि इसके पैकेजिंग के बारे में, तो लिपिकाइंड जो टैबलेट है उसका जो पैकेजिंग है वो एलू पैक में अवेलेबल है। Then each pack में 15 टैबलेट्स आती है। नाउ अब हम उसका वर्किंग समझे कि ये जो टैबलेट है वो वर्क कैसे करती है। ये मेडिसिन हमारी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल के प्रोडक्शन के लिए ज़रूरी एंजाइम को ब्लॉक करके अपना काम करती है। ऐसा होने पर कम कोलेस्ट्रॉल जमा होता है हमारी बॉडी में एंड बैड कोलेस्ट्रॉल जो है वो रिड्यूस हो जाता है। नाउ उसके डोजेस के बारे में सीखें कि कितना डोज है और कब लेना चाहिए। एटोरवास्टेटिन जो उसका सॉल्ट कंपोजिशन है, इसका जो एडल्ट डोज है वो 10 से लेके 80 mg तक का है, यानी कि आप दिन में एक बार ले सकते हैं। तो ये जो टैबलेट है उसमें 10 mg available है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको दिन में 2 से 3 बार ये जो टैबलेट है वो लेनी है। वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारा एक मेडिसिन कोर्स है जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से जाके हमारा जो कोर्स है वो डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर भी दिया हुआ है, तो अगर आपको कोई क्वेरी आ रही है तो व्हाट्सअप के थ्रू आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं।
नाउ मैं आपको और भी बताना चाहूँ तो हमारा एक न्यू लॉन्च कोर्स है जिसका नाम है मेडिसिन रिव्यू PDF book. तो हम आपको ये जो मेडिसिन सिखा रहे हैं उसका आपको अगर STUDY MATERIAL चाहिए, PDF book के फॉर्मेट में चाहिए तो वो भी अवेलेबल है, तो आप वो भी हमारी ऐप से एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए हम उसकी प्राइस के बारे में सीखते हैं कि लिपिकाइंड की प्राइस क्या है। लिपिकाइंड जो टैबलेट है उसकी अगस्त 2023 की लेटेस्ट प्राइस है ₹46.05 एंड पर प्राइस टैबलेट की रहेगी ₹3। अब साइड इफेक्ट के बारे में देखें कि लिपिकाइंड की कौन कौन सी साइड इफेक्ट रहती है। अगर आप लिपिकाइंड ले रहे हैं तो उससे आपको क्या क्या साइड इफेक्ट्स रहती है। सबसे पहले आपको नोजिया एंड वॉमिटिंग हो सकती है, डायरिया हो सकता है, हेडेक और जॉइंट पेन रह सकता है, मसल पेन रह सकता है, आपको ब्लर विजन रहता है, मसल में वीकनेस रहती है, एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं आपको इस ड्रग की कंपोजिशन से, और आपको हाइपरग्लाइसेमिया भी हो सकता है। तो ये जो सारी साइड इफेक्ट्स है वो लिपिकाइंड की रहती है। अब वार्निंग के बारे में देखें कि किस किस कंडीशन में हमें लिपिकाइंड जो टैबलेट है वो उसे अवॉइड करना है, यानी कि एटोरवास्टेटिन जो टैबलेट है वो हमें नहीं लेनी है। तो अगर आपको स्टेटिन के कोई भी क्लास से एलर्जिक रिएक्शन है या फिर लिपिकाइंड के जो सॉल्ट कंपोजिशन है एटोरवास्टेटिन उससे आपको एलर्जिक रिएक्शन हो रही है तो आपको इमीडिएटली ये जो ड्रग है वो स्टॉप करनी है। अगर आपको सीवियर मसल डैमेज है, then pregnancy period में है आप, तो प्रेगनेंसी में नहीं लेना है, लैक्टेशन पीरियड में भी नहीं लेना है, because ये जो टैबलेट है वो मिल्क सिक्रेशन में मिक्स होती है। अगर आपको एक्यूट लीवर फेलियर रहता है या फिर आपको डीकम्पोजिटेड सिरोसिस है, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं सिरोसिस में क्या होता है, ये जो है वो हमारा नॉर्मल लीवर है। सिरोसिस में क्या होता है कि हमारा जो लीवर है वो कम्प्लीटली इरोड हो जाता है, यानी कि ख़राब हो जाता है, उसके जो सेल है वो कम्प्लीटली डैमेज हो जाते हैं। तो ये जो सारी कंडीशंस है उस कंडीशंस में हमें खास ख्याल रखना है कि लिपिकाइंड जो 10 टैबलेट है वो हम ना लें। अब प्रेगनेंसी कैटेगरी के बारे में देखें कि LIPIKIND 10 की प्रेगनेंसी कैटेगरी क्या है। According to USFDA approved prescribe जो इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग लिपिकाइंड की प्रेगनेंसी कैटेगरी दी है, जो कि आपको प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग में या फिर लैक्टेशन का जो पीरियड है उस दरमियान आपको अवॉइड करनी है। अब हम हमारे वीडियो के लास्ट चैप्टर के बारे में सीखें कि ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस, यानी कि एटोरवास्टेटिन जो उसका कंपोजिशन है लिपिकाइंड का, तो एटोरवास्टेटिन के साथ कौन कौन सी ड्रग है जो इंटरेक्ट करती है। तो चलिए सीखते हैं कि इसके साथ जो है वो सेफालेक्सिन, Tetracycline, gentamicin, miconazole, fluconazole, ketoconazole, abacavir. Then उसके बाद है retrovir, ribavirin, elbasvir, cyclosporine, amiodarone, verapamil, diltiazem and tenofovir disoproxil. तो ये जो सारी ड्रग्स है उस ड्रग के साथ हमें एटोरवास्टेटिन के कॉम्बिनेशन में नहीं लेनी है। तो आपको इस टेबलेट लेने से खास ख्याल रखना है कि ये जो कॉम्बिनेशन में आपको ड्रग प्रिस्क्राइब ना की जाए और आप ना लें। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसे ही मेडिसिन के बारे में अगर आपको सीखना है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको पर्टिकुलर कोई डिजीज़ के बारे में सीखना है तो मेरी एक दूसरी चैनल भी है Learn with Fayeja, तो उसे भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching my video.